Hello all my dear student, welcome to our YouTube channel application accounts by Hemal sir. बेटा अपना जो चैप्टर चल रहा था Investment Accounting, उसका आज हम क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। ऑलरेडी क्वेश्चन नंबर वन मैंने कराया था, बहुत ही अच्छे से किया था। हालांकि लास्ट में मैंने वो क्लोजिंग स्टॉक वाला नहीं किया था, आपको पता होगा कि नहीं पता होगा, बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं होगा, क्योंकि मैं चाहता था एक एक्स इंटरेस्ट कम इंटरेस्ट इतना पढ़ाओ इनफ हो गया। हालांकि ये सब मेरे को क्वेश्चन नंबर वन करना चाहिए था, वो टू करना चाहिए था, बता देता, पर कोई बात नहीं, इस सब में तो नहीं है क्लोजिंग स्टॉक वाला। क्वेश्चन नंबर जो थ्री हम करेंगे वहाँ पर मैं आपको क्लोजिंग स्टॉक वाला बता दूंगा। मतलब ये जो क्वेश्चन नंबर वन का कुछ एक पार्ट था वो मैंने कराया नहीं था, क्योंकि मुझे नहीं, मुझे एक्चुअली भूल ही गया था मैं, और सम खत्म हो गया, सब कुछ खत्म हो गया। फिर मैंने सोचा कोई बात नहीं, क्वेश्चन नंबर थ्री में बता देंगे, कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल है। तो चलो क्वेश्चन नंबर टू हम शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या बोल रहे हैं, on first April 2011 miss Prachita held, कितना है बेटा यहाँ पर 1009% डिबेंचर ऑफ 100 ईच। 9% का मतलब होता है सर 9% के हिसाब से उसमें क्या चार्ज होगा सर, इंटरेस्ट चार्ज होगा। ये मतलब यहाँ पर जो 9% डिबेंचर मतलब 9% के हिसाब से हम उस पर क्या चार्ज करेंगे, इंटरेस्ट चार्ज करेंगे। मतलब उसके पास अगर ओपनिंग स्टॉक की बात करें तो एक लाख यहाँ पर डिबे एक हज़ार डिबेंचर है, हर एक का सौ, मतलब करीब करीब एक लाख रुपए के उसके पास है। क्लियर है। एट वन जीरो ईच, मतलब उसका जो प्राइस है वन जीरो एट है। और यहाँ पर के के लिमिटेड का है हेल्ड इन इन्वेस्टमेंट, मतलब सर कितने, ये नॉमिनल वैल्यू हो गया एक लाख रुपए, तो कॉस्ट कितना हो गया एक लाख आठ हज़ार रुपया इसका कॉस्ट हो गया। क्योंकि सिंपल सी बात है, मल्टीप्लाई बाय वन जीरो एट करो तो ये मेरे लिए क्या हो गया, कॉस्ट हो गया। ये ओपनिंग है, इसका इंटरेस्ट वगैरह आएगा। के के लिमिटेड पे इंटरेस्ट कभी पे कर रहे हैं सर, थर्टी जून और थर्टी फर्स्ट दिसंबर को पे करे every year. Prachita held the following transaction during a year. Prachita ने यहाँ पर प्राचीती ने ट्रांजेक्शन किया गया है, फर्स्ट जून को परचेज करी, मतलब फर्स्ट जून को परचेज हो रहा है, फर्स्ट दिसंबर को सेल हो रहा है। बस परचेज और सेल से नाइन परसेंट यहाँ पर एक्स इंटरेस्ट है, यहाँ पर भी एक्स इंटरेस्ट है। क्या बात है, बहुत ही सिंपल सम दिया गया है, दोनों में एक्स इंटरेस्ट एक्स इंटरेस्ट है, कम इंटरेस्ट दिया गया नहीं है। Prepare investment in nine percent debenture account for the year ended thirty first March two thousand twelve for the applying accounting standard thirteen. सबसे पहले यहाँ पर मैं वर्किंग नोट टाइमलाइन जैसे बनाते हैं वो बना दिया। यहाँ पर बेटा सबसे पहले in the books of Prachiti investment accounting nine percent debenture in K K limited for the year ended thirty first March two thousand twelve. आपको सबको समझ में in the books of investment in nine percent debenture K K limited for the year ended thirty first March two thousand twelve. Due date of interest कभी है बेटा थर्टी जून एंड थर्टी फर्स्ट दिसंबर। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ बेटा, बुक ने दिया गया यहाँ पर थर्टी जून एंड थर्टी फर्स्ट दिसंबर दिया गया। और सबसे पहले अपना जो ओपनिंग स्टॉक कभी है बेटा फर्स्ट अप्रैल 2011, तो यहाँ पर आ जाएगा ओपनिंग स्टॉक मतलब फर्स्ट अप्रैल 2011। तो यहाँ पर लिखना है बेटा फर्स्ट अप्रैल 2011 ओपनिंग स्टॉक है तो क्या लिखते हैं बेटा, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन। जैसे ओपनिंग स्टॉक अभी मैंने बताया, नॉमिनल वैल्यू कितने का था बच्चा, एक लाख रुपए का, और यहाँ पर कॉस्ट कितने का आया था, एक लाख आठ हज़ार रुपये का आपको आया था। आपको पता रहेगा सर ये एक लाख था, ये एक लाख है, एक लाख आठ हज़ार रुपये का है। क्लियर है। सबसे पहले एक काम करते हैं, टाइमलाइन बना लेते हैं, क्योंकि इस पर इंटरेस्ट वगैरह आएगा। जो फर्स्ट हम कराया था उसमें क्या था आपने देखा रहेगा, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को इंटरेस्ट मिल रहा था, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को इंटरेस्ट मिला था और अपना अकाउंटिंग ईयर फर्स्ट जनवरी को चालू हुआ। मतलब सर थर्टी फर्स्ट दिसंबर को इंटरेस्ट मिल रहा है, ओपनिंग फर्स्ट जनवरी, तो यहाँ पर इंटरेस्ट की एंट्री नहीं आई। क्यों? अरे अभी जस्ट थर्टी फर्स्ट दिसंबर को तो मिला, तो यहाँ पर तो अलग है। यहाँ पर क्या है देखो, अपना इंटरेस्ट कभी मिल रहा है थर्टी फर्स्ट दिसंबर को मिल रहा है, थर्टी फर्स्ट थर्टी जून और थर्टी फर्स्ट दिसंबर, और अपना अकाउंटिंग ईयर कभी चालू हुआ, फर्स्ट अप्रैल को चालू हुआ। मतलब यहाँ पर सर इंटरेस्ट की एंट्री आएगी। इसमें क्यों नहीं आई थी? क्योंकि दिसंबर था, दिसंबर के बाद जनवरी, एक ही दिन का गैप था, तो इसमें इंटरेस्ट आता नहीं है, पर इसमें आएगी इंटरेस्ट की एंट्री। बाद में बात करेंगे बेटा उसकी। सबसे पहले एक टाइमलाइन बना देते हैं। सबसे पहले आपको पता होगा मंथ, मंथ क्या चल रहा है सर अपना अप्रैल, अप्रैल के बाद क्या आएगा मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, और यहाँ पर क्या आ गया मार्च आ गया। क्लियर है। सबसे पहले अपने को देखना है इंटरेस्ट, तो यहाँ पर है देखो, सबसे पहले देखना है इंटरेस्ट, तो ये अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और ये मार्च हो गया। क्लियर है। सबसे पहले देखना इंटरेस्ट कभी मिल रहा है, तो इंटरेस्ट को आई लिख देते हैं हम, थर्टी जून और हाँ बस थर्टी जून और थर्टी फर्स्ट दिसंबर, तो ये दिसंबर कभी रहा दिसंबर, ये दिसंबर की थर्टी फर्स्ट। पहले काम करते हैं, सबसे पहले परचेज और सेल्स वाला, ये फर्स्ट अप्रैल को अपने पास यहाँ पर डेट में आ जाएगा, फर्स्ट को ओपनिंग है। क्लियर है। उसके बाद अगर देखेंगे तो फर्स्ट जून, मतलब अप्रैल मई जून, जून को क्या मिल रहा है सर यहाँ पर फर्स्ट को अपने को क्या मिल रहा है सर, इंटरेस्ट मिल रहा है। ये फर्स्ट जून को इंटरेस्ट मिल रहा है और सॉरी सॉरी थर्टी जून को इंटरेस्ट मिल रहा है। फर्स्ट जून को हमने क्या किया, ये फर्स्ट जून को हमने परचेस किया, ये फर्स्ट जून को परचेस किया और थर्टी जून को इंटरेस्ट मिला और थर्टी जून को इंटरेस्ट अपने को मिल रहा है। मतलब फर्स्ट जून को परचेस किया, थर्टी जून को इंटरेस्ट मिल रहा है। क्लियर है। सेम एज अ दिसंबर में भी ऐसा है, तो अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर दिसंबर, दिसंबर में भी दो है। जैसे फर्स्ट दिसंबर को हमने क्या किया है, फर्स्ट दिसंबर को हमने सेल किया, मतलब एस सेल कर दिया, और थर्टी फर्स्ट दिसंबर को अपने को क्या मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है। बस इतना ही ट्रांजेक्शन है।
अप्रैल में ओपनिंग हो रहा है, मई जून, जून को फर्स्ट को क्या कर रहे थे हम, परचेस करें, फर्स्ट जून को परचेस करेंगे, ये रहा फर्स्ट जून को परचेस करेंगे और यहाँ पर आएगा थर्टी जून को अपने को क्या मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है। सेम एज अ फर्स्ट दिसंबर को हम क्या कर रहे थे, सेल करेंगे और थर्टी फर्स्ट दिसंबर को अपने को क्या मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है। बाकी कुछ भी अपने पास ट्रांजेक्शन नहीं है। क्लियर है, डन। तो एक काम करते हैं बेटा, और यहाँ पर जो थर्टी फर्स्ट मार्च को क्लोजिंग होता है आएगा। तो सबसे पहले हमने ये ओपनिंग लिखा दिया, वर्किंग नोट बना लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आ जाएगा वर्किंग नोट नंबर वन। किस चीज़ का वर्किंग नोट है बेटा, इंटरेस्ट। किस चीज़ का वर्किंग नोट है बेटा ये, इंटरेस्ट ऑन कभी है बेटा फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल 2011, मतलब ये ओपनिंग डेट का क्या निकालना है सर, अपने को इंटरेस्ट निकालना है। तो यहाँ पर वर्किंग नोट नंबर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। ओपनिंग बैलेंस का कितना है, एक लाख रुपए। तो फर्स्ट ऑन, तो सबसे पहले यहाँ पर आ जाएगा <coughs> इंटरेस्ट एक लाख रुपया, मल्टीप्लाई कितना परसेंट है सर, नाइन परसेंट, नाइन अपॉन कितना आ जाएगा, हंड्रेड। समझ में आया कैसे, नाइन परसेंट है तो नाइन अपॉन हंड्रेड इंटू, देखो लास्ट में अपने को कभी मिला था, लास्ट में देखो इंटरेस्ट कभी मिला, दिसंबर को मिला, तो लास्ट थर्टी फर्स्ट दिसंबर को इंटरेस्ट मिला, क्योंकि अगर अप्रैल, अप्रैल के पहले देखने का, अप्रैल के पहले क्या आता है, मार्च, फेब, जून, दिसंबर, उसके पहले ये नहीं देखने का जून में मिल रहा है, उल्टा जाने का, उल्टा अप्रैल से उल्टा जाओ, अप्रैल से उल्टा जाए तो मार्च, फेब, जनवरी, दिसंबर में इंटरेस्ट मिला। मतलब कितने महीने पहले मिला, दिसंबर मतलब थर्टी फर्स्ट दिसंबर, मतलब जनवरी, फरवरी और मार्च। यहाँ पर तो फर्स्ट अप्रैल को कर रहे हैं, मतलब अपने पास थर्टी फर्स्ट दिसंबर को लास्ट में इंटरेस्ट मिला, तो जनवरी, फरवरी, मार्च कितने महीने का इंटरेस्ट बाकी है, तीन महीने का इंटरेस्ट बाकी। कितने महीने का बाकी है, तीन महीने का। अभी आपको यहाँ पर मैं लिख दूँ थ्री अपॉन ट्वेल्व। सर कैसे तीन महीने का बाकी है, क्योंकि जो अपना डिस इंटरेस्ट था फर्स्ट अप्रैल कभी से बाकी था, फर्स्ट सॉरी फर्स्ट जनवरी, थर्टी फर्स्ट दिसंबर मतलब फर्स्ट जनवरी 2011 से लेके टू अपने पास थर्टी फर्स्ट मार्च 2011। कितने महीने होते हैं सर, जनवरी, फरवरी, मार्च, कितने महीने होते हैं, तीन महीने का इंटरेस्ट बाकी। काम करो सर, जीरो जीरो कट कर दो, दो जीरो जीरो क्या कर दिया मैंने, कट कर दिया, दो जीरो जीरो कट हो गया। उसके बाद सर थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व हो गया बेटा, ये आ गया यहाँ पर। तो एक काम करो, कैलसी जिंदाबाद है, कैलसी से फटाफट कर लो। ये आ गया one thousand multiply by nine divide by four, divide by four करो सर, कितना आ जाएगा one thousand, nine thousand divide by four करते हैं तो सर आंसर आ जाएगा अपने को टू टू फाइव जीरो। तो यहाँ पर अपने को इंटरेस्ट आ गया टू टू फाइव जीरो, तो यहाँ पर लिख दो टू टू फाइव जीरो अपने को क्या मिला सर, इंटरेस्ट मिला। बेटा समझ में आ गया क्यों लिया, क्योंकि <clears throat> अपने पास तीन महीना, क्योंकि लास्ट टाइम अपने को जो इंटरेस्ट मिला था वो दिसंबर को मिला था, ये जनवरी नहीं है, मतलब जनवरी फरवरी मार्च तीन महीने का इंटरेस्ट बाकी था, वो मैंने यहाँ पर अपने को लिख दिया, वर्किंग नोट नंबर वन। इसके बाद आगे क्या कर रहे हैं सर हम, ये जैसे परचेस करें, कभी परचेस करें फर्स्ट जून को परचेस कर रहे, क्लियर है, फर्स्ट जून को परचेस करें, कितना कर रहे हैं सर, eight hundred nine percent debenture of ninety eight ex interest price. तो यहाँ पर आ जाएगा सर वर्किंग नोट नंबर टू, यहाँ पर आ जाएगा परचेस, कितना परचेस करेंगे बेटा, परचेज ऑन लिखो ना, परचेज ऑन फर्स्ट जून 2011, क्लियर है, परचेस करेंगे परचेज ऑन फर्स्ट जून 2011, कितना परचेस करेंगे sir, 800 debenture multiply by 98, 800 800 debenture, 800 debenture, एक द रेट लिखो तो भी चलेगा, मल्टीप्लाई लिखो तो भी चलेगा, एक द रेट 98 क्या है बेटा ये, एक्स इंटरेस्ट, एक्स इंटरेस्ट मतलब उसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं है, एक्स इंटरेस्ट मतलब 98 करो तो चलो सर 800 मल्टीप्लाई बाय, मेरा कैलसी खराब हो गया, 800 मल्टीप्लाई बाय 98 करो, कितना आंसर आएगा सर, 78,400। कितना आ गया सर, 78,400। हम क्या करेंगे सर, परचेस कर रहे थे, परचेज ऑलवेज क्या होता है बच्चे लोग, डेबिट साइड परचेस करेंगे तो आप सभी को एंट्री पता है, purchase always debit side. Ex interest मतलब कौन सा वाला अमाउंट है, ये वाला इन्वेस्टमेंट का वैल्यू, कम इंटरेस्ट आए तो ये वाला, उस कम इंटरेस्ट के अंदर इन्वेस्टमेंट और इंटरेस्ट का अमाउंट ऐड होता है, इन दोनों को ऐड करके कम इंटरेस्ट आता है। तो investment account debit, interest account debit to bank, तो investment account debit, interest account debit to bank account. तो बैंक कहाँ पर है, तो यहाँ पर लिखो सर फर्स्ट जून, जून मतलब कौन सा महीना, एक काम करते हैं अप्रैल, अप्रैल मतलब अप्रैल मई जून मतलब six month, first six two thousand eleven, to किसका नाम आ जाएगा बच्चे लोग इधर, टू बैंक अकाउंट। हम ये क्या कर रहे हैं, परचेज कर रहे हैं, तो इधर आ जाएगा परचेज अकाउंट, क्लियर है, डन। तो यहाँ पर entry number, working note number second, कितने का परचेज कर रहे हैं सर, ये रहा एट हंड्रेड, एट हंड्रेड और हर एक का वैल्यू कितना है सर, सौ रुपया, हर एक का डिबेंचर का वैल्यू कितना है, सौ रुपया, तो सौ करो कितना आ जाएगा सर यहाँ पर टोटल अस्सी, एक दो तीन चार और दो जीरो इसका, दो जीरो इसका, अस्सी हज़ार रुपया आ जाएगा। तो नॉमिनल वैल्यू कितना आया सर, अस्सी हज़ार। और कॉस्ट, ये एक्स इंटरेस्ट मतलब क्या होता है, अरे एक्स इंटरेस्ट का मतलब होता है यही मेरे लिए क्या है बेटा, कॉस्ट है, क्लियर, सेवेंटी एट फोर हंड्रेड। तो यहाँ पर आ जाएगा सेवेंटी एट फोर हंड्रेड रुपीज़ आ जाएगा। अब इसका क्या निकालना है, इंटरेस्ट निकालना है, तो यहाँ पर आ जाएगा देयरफॉर इंटरेस्ट अस्सी हज़ार मल्टीप्लाई बाय नाइन अपॉन हंड्रेड। अभी कितने महीने का इंटरेस्ट बाकी है देखो, लास्ट टाइम अपने को कभी मिला था, अरे सर लास्ट टाइम अपने को जून में मिला था, पर अभी फर्स्ट जून चल रहा है, फर्स्ट जून मतलब और पीछे जाओ, जून मतलब मार्च में नहीं मिला, अप्रैल सॉरी ये मई, अप्रैल, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, मार्च, अप्रैल, मई, अप्रैल, मार्च, फेब और जनवरी। लास्ट टाइम थर्टी फर्स्ट दिसंबर, मतलब अपने पास जनवरी, फरवरी, मार्च, जनवरी, फरवरी, मार्च, ये अप्रैल और मई। अभी तो फर्स्ट जून चल रहा है, मई तो कितने महीने का बाकी है सर? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई, कितने महीने का बाकी है? खाली पाँच महीने का बाकी है। अगर सर थर्टी जून, थर्टी आएगा, इसमें आएगा इंटरेस्ट तो आएगा, तो कितने महीने का बाकी है सर? पाँच महीने का बाकी, तो फाइव अपॉन कितना आ जाएगा? ट्वेल्व। समझ में आया कैसे? फर्स्ट जनवरी 2011 से कब तक बाकी है सर अपने पास? ये अपने पास पकड़ के चलो, ये फर्स्ट जून लिखो तो भी चलेगा, तो फर्स्ट जून तक बाकी है, फर्स्ट जून 2011 तक का, फर्स्ट जून 2012 सॉरी जनवरी जनवरी से लेके हाँ फर्स्ट जून 2011 तक का अपने पास बाकी, मतलब जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, कितने महीने होते हैं सर? जून तो आएगा नहीं क्योंकि फर्स्ट जून है तो जून आने वाला है। अप्रैल, मई, जून, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में कितने महीने का आएगा सर? पाँच महीने का आएगा, क्योंकि फर्स्ट जून है तो उस दिन का तो आने वाला नहीं है। कितने महीने का आएगा? पाँच महीने का आएगा। फाइव अपॉइंट ट्वेल्व, जीरो जीरो मैंने क्या कर दिया, कैंसिल कर दिया। एक काम करते हैं सर, इसको आ, <clears throat> इसको चाहो तो कैंसिल कर सकते हो पर नहीं करो तो चलेगा। देखा जैसे थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ये आ गया फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा कितना होगा एट, ये two hundred multiply by three multiply by five कितना आ जाएगा सर? थ्री थाउजेंड रुपीज़ अपने को क्या मिलेगा सर? इंटरेस्ट मिलेगा। तो देयरफॉर इंटरेस्ट कितना मिला सर अपने को? थ्री थाउजेंड रुपीज़ का क्या मिला सर? इंटरेस्ट मिला। तो यहाँ पर आ जाएगा बच्चे लोग, हम थ्री थाउजेंड रुपीज़ का क्या मिला अपने को? इंटरेस्ट मिला। हमने सेवेंटी एट फोर हंड्रेड पे किए, एक्स इंटरेस्ट है, क्लियर है, मतलब इसके अंदर इंटरेस्ट का पैसा इंक्लूड नहीं है और इंटरेस्ट अपने को तीन हज़ार रुपया मिला। ये हो गया। परचेस करते समय कुछ भी प्रॉफिट लॉस निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्लियर है। अभी डायरेक्ट लास्ट फर्स्ट दिसंबर 2011 को सेल कितना करेंगे सर? 900 डिबेंचर क्या करेंगे? सेल करेंगे, और ये आ गया। तो चलो यहाँ पर आ जाते हैं सर फर्स्ट दिसंबर, क्योंकि अभी सर फर्स्ट दिसंबर तो आ गए, मतलब यहाँ पर ध्यान से देखो, ये ये हमने कर दिया, ओपनिंग कर दिया, परचेज, अरे सर इंटरेस्ट बाकी है, थर्टी जून को इंटरेस्ट मिलेगा, अरे इंटरेस्ट रिसीव होगा, उसका एंट्री क्या होता है?
ये रहा इंटरेस्ट रिसीव होगा, उसका एंट्री क्या होगा सर, इंटरेस्ट रिसीव होगा, तो interest receive on due date, तो एंट्री क्या रहेगा, bank account debit to interest. पैसा आएगा तो एंट्री क्या होता है sir, bank account debit to interest. तो इंटरेस्ट कहाँ पर है, क्रेडिट, तो हमें इंटरेस्ट की कहाँ लिखना है बच्चे लोग, क्रेडिट साइड। समझ में आ रहा है बेटा, bank account debit to interest, तो बैंक अकाउंट डेबिट तो यहाँ पर आ जाएगा थर्टीएथ जून 2011। किसका नाम आएगा, बाई बैंक अकाउंट का नाम आ जाएगा बाई, और लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि हम पैसा किस में लिखने वाले, इंटरेस्ट में ही लिखने वाले। वर्किंग नोट नंबर कौन सा था, ये थ्री, तो यहाँ पर वर्किंग नोट नंबर थ्री, तो यहाँ पर लिख देते हैं वर्किंग नोट नंबर थ्री। क्या आ जाएगा, interest receive on due date. Due date का भी अपने पास थर्टी जून 2011 को अपने पास क्या मिला, इंटरेस्ट मिला। तो अपने पास इंटरेस्ट किस पे मिलेगा सर, नॉमिनल वैल्यू, तो सबका नॉमिनल वैल्यू कितना है देखो, ये एक लाख और अस्सी, टोटल अपने पास इन्वेस्टमेंट कितना, एक लाख और अस्सी, एक लाख अस्सी हज़ार का अपने पास क्या है, इन्वेस्टमेंट है। तो यहाँ पर आ जाएंगे, तो इंटरेस्ट कितने का है अपने पास, एक लाख अस्सी हज़ार। समझ में आया, एक लाख और अस्सी हज़ार मल्टीप्लाई कितना, nine percent, nine upon hundred into कितना महीना बचा सर, सिक्स मंथ। कैसे, लास्ट टाइम कभी मिला था दिसंबर, दिसंबर मतलब जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई और जून ना, जून थर्टी को मिल रहा है, जून भी पूरा आएगा, फर्स्ट जून रहता है तो नहीं आता क्योंकि फर्स्ट जून मतलब महीना चालू हो रहा है, तो थर्टी जून मतलब कितना महीना होता है सर, छः महीना होता है। तो यहाँ पर आ जाएगा सर सिक्स अपॉन ट्वेल्व। समझ में आया, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा twelve, zero zero cancel, zero zero cancel, ये काम आ जाएगा एक नौ आ जाएगा और ये नाइन हंड्रेड मल्टीप्लाई बाई नाइन कर दो, कितना आ जाएगा सर, आठ हज़ार सौ रुपये अपने को क्या मिला सर, इंटरेस्ट मिला। कितना मिला सर, आठ हज़ार सौ। तो यहाँ पर लिख दो सर आठ हज़ार सौ रुपये अपने को क्या मिला, इंटरेस्ट मिला। एक बार मैं भी चेक कर लूँ, बुक में आठ हज़ार सौ रुपये ही दिए गए, यस सर बुक में एब्सोल्युटली राइट, आठ हज़ार सौ रुपये अपने को क्या मिला है सर, इंटरेस्ट मिला है। क्लियर है, डन। अभी सेल्स की एंट्री, सेल कभी करेंगे सर हम, ये रहा <clears throat> ये सब हो गया, कुछ भी नहीं है, इंटरेस्ट के बाद डायरेक्ट दिसंबर को सेल करेंगे। तो चलो फर्स्ट दिसंबर, तो यहाँ पर सेल करेंगे, सेल्स ऑलवेज क्या होता है, क्रेडिट साइड, तो यहाँ पर आ जाएगा फर्स्ट दिसंबर, तो यहाँ पर आ जाएगा फर्स्ट दिसंबर मतलब ट्वेल्व महीना दो हज़ार ग्यारह। तो बाय किसका नाम आ जाएगा, बैंक अकाउंट का नाम आ जाएगा, और ब्रैकेट में चाहिए तो लिख दो, क्या करेंगे हम, सेल्स करेंगे। कितना सेल करेंगे बेटा, यहाँ पर दिया गया है वर्किंग नोट नंबर फोर। कितना सेल करेंगे सर, नाइन हंड्रेड, मतलब कितने का, नब्बे हज़ार का डिबेंचर क्या करेंगे, सेल करेंगे नब्बे हज़ार का। अभी देखो नाइन हंड्रेड मतलब मल्टीप्लाई सौ करो नब्बे हज़ार, और एक्स इंटरेस्ट निकालना है तो बहुत ही सिंपल है। ये आ गया nine hundred multiply by one zero five, nine hundred multiply by one zero five करो ninety four thousand five hundred. Direct यहाँ पर लिख सकते हो, डायरेक्ट यहाँ पर लिख सकते हो ninety four thousand five hundred, पर अपने को ऐसा लिखना नहीं, अपने को प्रॉपर वर्किंग नोट करके बनाना है। तो इधर आ जाएगा वर्किंग नोट नंबर फोर, तो यहाँ पर लिख दो बेटा वर्किंग नोट नंबर फोर। तो यहाँ पर आ जाएगा sales, sale on first December 2011। Clear है? तो सबसे पहले यहाँ पर आ जाएगा बेटा <clears throat> कितने हैं बेटा, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट। कॉस्ट क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि Ex Interest Price है। Nine hundred debenture multiply by rupees one zero eight है ना, nine hundred multiply by sorry one zero five, तो nine hundred multiply by one zero five, ninety four thousand five hundred. Yes sir, right आ कितना आ गया सर, ninety four thousand five hundred. ये मेरे को क्या मिला सर, कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट। अभी इस पर क्या निकालना है, इंटरेस्ट। तो एक काम करो, कितना है टोटल, नब्बे हज़ार पे, क्योंकि इंटरेस्ट किस पे मिलता है, नॉमिनल वैल्यू, क्योंकि नॉमिनल वैल्यू कितना दिया गया था सर अपने को, ninety thousand, multiply by nine upon twelve multiply by sorry nine upon hundred, nine upon hundred into कितना महीने के लिए इंटरेस्ट बचा। देखो लास्ट टाइम अभी अपने को कभी मिला था, ये जून को मिला था, मार्च अप्रैल मई जून को मिला। अभी देखो जुलाई, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर क्यों नहीं है, क्योंकि फर्स्ट दिसंबर को सेल करें, मतलब दिसंबर आने वाला नहीं। कितना महीना बचा, एक दो तीन चार पाँच, कितने महीने बचे, पाँच महीने। तो यहाँ पर आएगा फाइव अपॉन ट्वेल्व। समझ में आ गया? जीरो जीरो क्या करो, कट कर दो, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री ज़ा नाइन, थ्री फोर ज़ा क्या आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। तो ये nine hundred multiply by three multiply by five divide by four करेंगे तो अपने को आंसर कितना मिला सर, अपने को इंटरेस्ट मिला थ्री थ्री सेवन फाइव। तो यहाँ पर लिख दो बच्चे लोग थ्री थ्री सेवन फाइव अपने को क्या मिला, इंटरेस्ट मिला। पर यहाँ पर रुकने का नहीं, क्योंकि अभी क्या फाइंड करने आएगा, प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, उसके लिए अलग से working note, working note number five अपने को आइडेंटिफाई करना है कि प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। देखो ये फोर हो गया, अब ये फोर वाले को छुपा देने का, ये जो फोर हो गया ना तो फोर वाले को ऐसा अंडरलाइन करके छोड़ दो कि फोर्थ वाला ऐसा सोचो ही मत कि फोर्थ वाला है, तो ये फोर्थ वाले को भूल जाओ, ये जहाँ पर हुआ ना तो इसको भूल जाने का। अभी ये जो हम सेल की एंट्री आए ना तो इसका सेल निकालना, तो इसका सेल को भूल जाने का।
तो ये जो सेल्स आया तो इसका सेल्स को भूल जाओ, इसका सेल्स को आपको भूल जाना है। क्लियर है कि ये इस पे हाथ रख देने का। तो अभी निकालना है प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। तो चलो हम निकालते हैं प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। तो यहाँ पर वर्किंग नोट नंबर इसमें फोर दिखा रहा है, वर्किंग नोट नंबर फाइव है क्या? अरे एक दो तीन चार और अच्छा working note number five, working note number five यहाँ पर आएगा, ऐसे लिखना है profit slash loss on sale of investment, sale of investment, sale on ऐसा लिखो ना, सेल ऑन फर्स्ट दिसंबर 2011। तो सबसे पहले एक फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है सर? देखो इधर cost price is equal to, सबसे पहले यहाँ पर आता है नंबर ऑफ डिबेंचर सेल और यहाँ पर आएगा number of total debenture, number of debenture sale upon total number of debenture multiply by total cost of debenture, multiply क्या है बेटा, टोटल कॉस्ट ऑफ डिबेंचर। तो यहाँ पर देखो नंबर ऑफ डिबेंचर सेल, कितने सेल किए मैंने, 900 डिबेंचर सेल किए मैंने, कितने सेल किए, 900 डिबेंचर सेल किए, राइट। मेरे पास कितने डिबेंचर थे यहाँ पर अगर ध्यान से देखोगे तो ये 900 डिबेंचर मैंने सेल की, इसको भूल जाने का। मेरे पास थे 800 और 1000, कितने डिबेंचर है, 1800 डिबेंचर। नहीं पता चलेगा तो यहाँ से आप पता कर सकते हो। ये 800 डिबेंचर थे और ऊपर मेरे पास थे 1000, ये 800 थे, ये 800 डिबेंचर मैंने परचेज किए थे और ये थे 1000। तो टोटल मेरे पास कितने थे, 1800 डिबेंचर थे। टोटल मेरे पास नंबर ऑफ टोटल डिबेंचर कितने थे, 1800 multiply total cost of debenture. Total cost कितना था, ये रहा टोटल कॉस्ट, ये रहा टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट इन दोनों का प्लस करो, टोटल कॉस्ट एक लाख आठ हज़ार plus seventy eight four hundred. Total cost कितना है, one lakh eighty six four hundred. बाकी इधर तो कुछ है ही नहीं है, तो इंटरेस्ट है। क्लियर है, डन सर। इसको, अरे इसको काउंट मैंने बोला नहीं, येलो वाले को देखना नहीं है आपको, क्लियर है। तो ये आपने पहला सम देखा रहेगा तो आपको क्लियर रहेगा, one lakh eighty six thousand four hundred. तो एक काम करो, दो जीरो दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, one lakh eighty six thousand divide by two कर दो, कितना आ जाएगा सर इसका कॉस्ट आया सर ninety three thousand two hundred. कितना कॉस्ट कितना आया सर, कॉस्ट प्राइस कितनी है ninety three thousand two hundred. हमने कितने में बेचा, ninety four thousand five hundred में बेचा। मतलब हमने किस पे बेचा, प्रॉफिट पे बेचा। मतलब हमने किस पे बेचा, प्रॉफिट पे बेचा। कैसे पता चला, क्योंकि अपने जो सेल्स प्राइस है, minus cost price, क्योंकि अपनी कॉस्ट प्राइस कितनी थी 93,200 और हमने फाइनली उसको कितने में सेल किया था सर, 94,500 रुपीज़ में क्या किया था, सेल किया था। कितने में सेल किया था बच्चे लोग, 94,500 में सेल किया। तो मतलब मेरे को प्रॉफिट कितने का हो रहा है, तेरह सौ रुपये का मेरे को क्या हो रहा है प्रॉफिट। इस प्रॉफिट आए, मैंने बताया था प्रॉफिट आया तो profit and loss account credit. तो एंट्री क्या होता है, profit and loss account credit, और डेबिट में किसका नाम आता है सर, इन्वेस्टमेंट का क्या आता है, नाम आता है। क्लियर है। तो Investment Account डेबिट, तो यहाँ पर इन तो यहाँ पर बेटा किस में लिखना है, कॉस्ट में लिखना है। कितना लिखने का है, तेरह सौ रुपये। डेबिट आया ना बेटा, Investment Account डेबिट है, जरा ध्यान से देखो इधर Investment Account डेबिट है, इधर कहाँ लिख रहा हूँ, इसके नीचे आएगा। Investment Account डेबिट है, डेबिट में तेरह सौ रुपये, इंटरेस्ट में भी नॉमिनल वैल्यू में कुछ है। वर्किंग नोट नंबर फाइव टू, किसका नाम आएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, और ब्रैकेट में क्या हो रहा है बच्चे लोग, ये मेरे को प्रॉफिट हो रहा है। ये कभी हो रहा है सर, यहाँ पर फर्स्ट दिसंबर 2011 को मेरे को हो रहा है। क्लियर है, फर्स्ट दिसंबर 2011 को हो रहा है। क्लियर है, डन। तो ये मेरे को तेरह सौ रुपये का क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो गया। चलो ये हो गया। अभी वापिस से क्या मिलेगा सर, इंटरेस्ट मिलेगा। कैसे, क्योंकि देखो ये खत्म हो गया, ये खत्म हो गया, मतलब हम यहाँ पर थे, मतलब अपने को नवंबर दिसंबर का फर्स्ट का कर दिया। अभी वापिस से अपने को क्या आ गया सर, थर्टी फर्स्ट दिसंबर आ गया। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को क्या मिलेगा अपने को, इंटरेस्ट मिलेगा। तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को इंटरेस्ट मिलेगा, तो एंट्री क्या होता है, मैंने बताया था पैसा आएगा, कैश और bank account debit to interest. जैसे हमने यहाँ पर क्या किया था, तो यहाँ पर आ जाता है सर थर्टी फर्स्ट दिसंबर, तो यहाँ पर आ जाएगा सर थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2011। तो यहाँ पर आएंगे बाई बैंक अकाउंट, कितना पैसा मिलेगा, working note number six. Clear, interest का इंटरेस्ट में आएगा। क्लियर है, तो working note number six, interest on due date, तो यहाँ पर आ जाएगा। चलो वर्किंग नोट नंबर सिक्स, इंटरेस्ट क्या हो रहा है sir, receive on due date. Due date का भी है सर अपने पास थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2011 को अपने को क्या मिल रहा है सर, इंटरेस्ट मिल रहा है। किस पे मिलेगा, तो यहाँ पर देखो अपने पास जितना इन्वेस्टमेंट है उसी पे ही मिलेगा ना। अपने पास टोटल इन्वेस्टमेंट सर एक लाख अस्सी हज़ार का था, तो सर एक लाख अस्सी हज़ार पे इंटरेस्ट मिलेगा। अरे कैसे, एक लाख अस्सी हज़ार का अपने पास इन्वेस्टमेंट है, उसमें से तो आपने नब्बे हज़ार का बेच दिया, मतलब एक लाख अस्सी हज़ार में से नब्बे हज़ार का बेच दिया हो तो जिसको बेचा उसको मिलेगा। तो अपने को खाली किस पे मिलेगा, नब्बे हज़ार पे। किस पे मिलेगा, नब्बे हज़ार पे। तो इंटरेस्ट किस पे मिलेगा बच्चे लोग, नब्बे हज़ार पे। तो इंटरेस्ट is equal to नब्बे हज़ार पे कितना परसेंट है sir, nine percent, nine upon twelve multiply six upon twelve. कैसे? अरे लास्ट टाइम कभी मिला था, लास्ट टाइम कभी मिला था जून में, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, दिसंबर भी पूरा महीना, तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और ये दिसंबर भी पूरा महीना अपने को आएगा। क्लियर? थर्टी फर्स्ट दिसंबर है तो six upon twelve, six one ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, काम करते सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो गया, इसको नहीं करते, काम करते ये नब्बे हज़ार मल्टीप्लाई बाई नौ डिवाइड बाई चौबीस, कैसे? ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, तो चौबीस करेंगे तो कितना आएगा sir, three three seven five zero. क्या बात है, इतना सारा आता है, three three seven five zero. ला इसमें कितना आया था, इसमें तो बहुत कम आया था। नहीं नहीं कुछ गलत कर दिया हमने लगता है। एक काम करते हैं नब्बे हज़ार, अरे सॉरी सॉरी, देखो मैंने गलती, मैं बोल तो रहा हूँ मैं कुछ तो गलत किया। कितना परसेंट इंटरेस्ट है, नाइन परसेंट, नाइन अपॉन कितना आता है, हंड्रेड आता है। देखो और इंटू सिक्स अपॉन ट्वेल्व, मैं वही सोचूं कुछ तो गलत किया। जीरो जीरो कट हो जाएगा, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा। देखो क्या करें, उम्र हो गई ना बेटा मेरी। Nine hundred multiply by nine divide by two, कितना आ गया सर, ये आ गया फोर थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ मेरे को क्या मिला सर, इंटरेस्ट मिला। इंटरेस्ट कितना आ जाएगा, फोर थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़। तो यहाँ पर आ जाएगा फोर थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ मेरे को इंटरेस्ट मिला। चलो सम हो गया। अभी सबसे पहले क्या करना है, टैली करना है। किसको टैली करना है, देखो अभी यहाँ पर क्लोजिंग स्टॉक का था नहीं, पहले वाले सम में था, मैंने थोड़ा स्किप कर दिया, मैंने भूल गया, जान तो कोई बात नहीं, माफ़ कर देना। अभी इसका करते चलो। <clears throat> देखो इसका कितना है सर, ये रहा एक लाख अस्सी, तो यहाँ पर आ जाएगा सर एक लाख अस्सी। इसका भी नॉमिनल वैल्यू कितना आ जाएगा, इधर भी एक लाख अस्सी हज़ार, उसमें से नब्बे गया, कितना बचेगा सर, अस्सी हज़ार बचेगा, सॉरी नब्बे हज़ार बचेगा। नब्बे गया तो कितना बचेगा, नब्बे। और यहाँ पर आएगा बाय बैलेंस, क्या आ जाएगा, कैरी डाउन। यहाँ पर आ जाएगा सर ईयर एंड का भी हो रहा है सर थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बारह, कभी हो रहा है सर थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बारह, क्योंकि ये थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बारह ना इधर आएगी तो ईयर चेंज हो जाएगा, तो थर्टी फर्स्ट मार्च को ईयर क्या हो रहा है, एंड हो रहा है। तो यहाँ पर थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बारह, working note number seven, interest इस पे, तो यहाँ पर आएगा interest on working note number seven. तो यहाँ पर आ जाएगा बेटा इंटरेस्ट, इंटरेस्ट इस पे काउंट करना पड़ेगा, interest on thirty first March, interest on closing balance लिखो ना तो भी चलेगा, इंटरेस्ट ऑन क्लोजिंग बैलेंस कभी है सर थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बारह, तो कितना महीने का आएगा sir, interest is equal to नब्बे हज़ार मल्टीप्लाई बाई नाइन अपॉन हंड्रेड। पता चला कैसे, अब और गलती किया। और छः महीने का कैसे, अरे जनवरी फरवरी और मार्च, कितना महीना बचा, मार्च को तो ईयर एंड हो रहा है, तो कितना महीना बचा सर, तीन महीने का, three upon twelve, zero zero cut, three one ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा twelve, nine hundred divide multiply by nine divide by four, कितना आया sir, two zero two five, two zero two five आया बेटा इधर टू जीरो टू फाइव। चलो इसका टोटल करो, यही साइड ज़्यादा रहेगा, two zero two five plus four zero five zero plus three three seven five plus eight thousand one hundred, कितना आया सर इसका, सेवनटीन थाउजेंड फाइव फाइव जीरो। इधर भी लिखो seventeen thousand five five zero, minus करो <coughs> minus two two five zero minus three thousand, कितना आया sir, twelve thousand three hundred rupees. Date क्या रहेगा sir, thirty first March, thirty first March दो हज़ार बारह, तो इधर आ जाएगा सर थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार बारह टू, किसका नाम आएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, किसका नाम आएगा, profit and loss account, bracket में क्या लिखते हैं, बैलेंस फिगर, ठीक है डन। और इसके लिए वर्किंग नोट कुछ बनाने की ज़रूरत ही नहीं है भाई, क्यों बनाएंगे। और चलो इसका कॉस्ट प्राइस का भी कर दो, कॉस्ट प्राइस, चलो इसका कितना था, चलो इसका टोटल करो एक लाख आठ हज़ार seventy eight four hundred plus तेरह सौ, one eight seven double zero one, one lakh eighty seven thousand seven hundred, तो इधर भी आ जाएगा one lakh eighty seven thousand seven hundred. और इसका क्या करना है, माइनस करो, minus ninety four thousand five hundred, तो कितना आया था sir, ninety three thousand two hundred. अभी देखो लास्ट टाइम में देख पर मैं भी चेक कर लिया, ninety three thousand two hundred is just sir absolutely right है। लास्ट समय प्रॉब्लम क्या हो गई पता है, <clears throat> ये ऐसा आता है, पर मेरे से गलती क्या हो गई, जैसे बुक के अंदर क्लोजिंग स्टॉक, जैसे लास्ट ईयर में इसमें दिया रहता है बुक का, इसका क्लोजिंग स्टॉक अज्यूम करके चलते हैं <coughs> नाइन्टी एट दिया होता है, कितना दिया होता है, नाइन्टी एट। क्लोजिंग स्टॉक अगर अपने को नाइन्टी एट दिया होता, मतलब ये क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू, मतलब अपने पास लास्ट में कितने बचे ये, ये अपने पास क्लोजिंग स्टॉक की बात करो तो अपने पास ये नाइन हंड्रेड है, क्योंकि ये नाइन हंड्रेड है मल्टीप्लाई बाय नाइन्टी एट, तो nine hundred मल्टीप्लाई बाय 98 कितना आता है सर, 88,200। और ये क्या है मेरे लिए, ये कॉस्ट प्राइस मार्केट प्राइस, ये मेरे लिए क्या है मार्केट प्राइस है और ये मेरे लिए cost price, cost price market price whichever is lower. तो हम कौन सा वाला लेते, इसकी बदले ये वाला वैल्यू लेते। पर सर ये अगर 98 के बदले 105 दिया होता तो ये 98 के बदले 105 यहाँ पर दिया होता तो 900 मल्टीप्लाई बाय 105, 900 मल्टीप्लाई बाय 105 अगर दिया होता तो इसका आंसर आता 94,500। तो हम यही वाला लिखते हैं। मतलब क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू क्या होता है, cost price market price whichever is less. तो जो कम आए ना, जैसे ये क्लोजिंग स्टॉक इसका मतलब अपने पास क्लोजिंग स्टॉक कितना है, 900 डिबेंचर है, कितना है 900 डिबेंचर है, और यहाँ पर प्राइस दिया है 98, 98 से करेंगे तो 88 है, और बुक में कितना था वो बुक से अगर काउंट किया तो 93 है, तो 88,200 लिखना है। पर अगर हमने 105 दिया है और हमने किया 94 आया और बुक से 93 आया तो cost price market price whichever is less, less आया तो वो लेना है। इसके तीनों का कंपेयर मत करो, इसका इसका करो का तो इसका इसका करो, नहीं आएगा <coughs> कोई बात नहीं, जो थर्ड वाला सम है वहाँ पर मैं आपको करा दूंगा। यहाँ पर बेटा क्वेश्चन नंबर 2 अपना क्या होता है, खत्म होता है। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही छोटा सा प्यारा सा सम है। हालांकि पहले मेरे को ये कराना चाहिए, क्वेश्चन नंबर 2 पहले कराना चाहिए था, क्वेश्चन नंबर 1 जो था वो बाद में कराना, पर कोई बात नहीं, चलो हो गया। बहुत ही सिंपल है, कुछ भी इसमें नया नहीं है, क्लियर है। तो ये आपको खाली वर्किंग नोट आपको याद रखना है। तो यहाँ पर बेटा अपना जो क्वेश्चन नंबर 2 है खत्म होता है। एक्सपेक्ट करेंगे सभी बच्चों को समझा रहेगा, सभी बच्चे ने मेरे साथ लिखा रहेगा, किया रहेगा तो इजीली समझ में आ जाएगा। Thank you so much, bye bye.